नमस्कार प्रिय मित्रों, फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है DSR_ZONE में। मित्रों, खराब से खराब हो चुका, बुरे से बुरा हो चुका संबंध सुधर सकता है अगर आप उसे सुधारना चाहते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति को चाहते हैं, चाहे वो पुरुष है या स्त्री है, और आपके बीच कोई संबंध खराब है, आप एक दूसरे से प्रेम करते थे लेकिन अब आपके बीच मनमुटाव है, कोई किसी बात नहीं मानता, दूर जा रहा है, नाराज है या किसी और की ओर बढ़ रहा है, आपको छोड़ रहा है, यहां तक कि बातचीत भी बंद हो गई है। बात कितनी भी बढ़ गई हो, pati_patni हो, premi_premika हो, ऐसी किसी भी समस्या के समाधान के लिए एक बड़ा ही सरल सा उपाय आज हम आपको बताएंगे। थोड़े से नमक के द्वारा ये उपाय हो जाता है। थोड़ा सा नमक आपने लेना है, ज़्यादा भी नहीं, सिर्फ तीन चुटकी नमक का इस्तेमाल इस उपाय में होगा और आप देखेंगे आपका संबंध, आपका रिश्ता किस तरीके से सुधर जाएगा हमेशा के लिए। उपाय बहुत ही शक्तिशाली है मित्रों। इस उपाय को शुरू करने से पहले दो बातों का विश्वास रखें। एक की विश्वास पूरा बनाए रखें और दूसरा, वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक सुनें व देखें। कई कमेंट्स इस तरह के आते हैं मित्रों, जिसमें जो बात पूछी जाती है कि mantr क्या है, mantr लिखकर बताइए। मित्रों, हमेशा mantr लिखकर ही बताया जाता है। वीडियो में mantr लिखा हुआ होता है। अगर आप ध्यान से वीडियो देखेंगे ऊपर mantr लिखा रहता है, तो कोई परेशानी की बात नहीं है। इसीलिए लिखा जाता है कि आप ठीक से उसका उच्चारण कर सकें और मौखिक बोलकर भी हम उसे बताते हैं। तो मित्रों, उपाय को शुरू करते हैं। उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, जब आपके पास उचित समय हो आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपने क्या करना है, अपने हाथ मुंह पैर अच्छे से धोकर, स्नान किया हो तो कोई आवश्यकता नहीं है, एक स्थान पर बैठ जाए। उपाय को आप किसी भी समय कर सकते हैं, जब आपके पास समय हो तब। पालती मारकर, चौकड़ी मारकर बैठना है। कोई भी आसन कपड़ा बिछा, दिशा अपनी जो रखेंगे बैठने की वो आप पूर्व की रखेंगे। जिस ओर से सूर्य उदय होता है उस ओर आपने मुख करके बैठना है। अब आपने क्या करना है, जैसा कि बताया, आपने थोड़ा सा नमक लेना है, किसी भी पात्र पर लेना है, कोई कटोरी हो, कोई प्लेट हो, उस पर आप नमक लिए। एक लें छोटा सा कागज का टुकड़ा। कागज के टुकड़े पर एक शब्द लिखें आप, त्रियम।
वीडियो में दिखाया गया त्रियम लिखें। नीचे उस व्यक्ति का जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं उसका नाम लिख दें। पुरुष हो, स्त्री हो, जो भी हो, उसका मुख्य नाम, प्रमुख नाम लिखें। और निसंकोच कोई भी इसे कर सकता है, चाहे वो पुरुष है, स्त्री है, कोई भी किसी के लिए भी कर सकता है। अब आपने क्या करना है इस कागज़ पर, इस कागज़ को आप किसी भी अन्य पात्र पर सामने रखेंगे या कोई कपड़ा हो, जिस कपड़े पर बैठे हैं उस पर ना रखें, जिस कपड़े आसन पर बैठे हैं उस पर ना रखें, उसके अलावा रख दें। सिर्फ नीचे ज़मीन पर सीधा ना चले इसलिए आपने उसका इस्तेमाल करा। आपने ऊपर से एक कागज़ रखा जिसमें आपने त्रियम और शत्रु का नाम लिखा है। अब आपने एक चुटकी नमक उठाया। नमक को जो आप पात्र में लेकर बैठे हैं वो आपके दाईं ओर यानी आपके राइट हैंड की साइड रहेगा, आप उसे लेफ्ट साइड में मत रखें, सामने ही रहेगा लेकिन थोड़ा सा दाईं तरफ। अब आपने एक चुटकी नमक उठाया और ओम त्रियम त्रियम अमुक वश्यः वश्यः स्वाहा, इस mantr का तीन बार उच्चारण किया। अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का जैसा आपने नाम लिखा है कागज में वैसे ही नाम लिया, नमक को छोड़ दिया उस कागज पर। फिर दोबारा एक चुटकी उठाया, इसी तरीके से फिर किया और फिर नमक डाल दिया कागज पर। फिर एक चुटकी उठाया, तीन चुटकी आपने बिल्कुल इसी तरीके से कागज पर रख देना। कागज की पुड़िया बना लें। कागज को अपने उल्टे हाथ में रखें, सीधे हाथ से ऊपर से ढक दें, चाहे उसकी मुट्ठी सी बना लें या आप सीधी हथेली भी रख सकते हैं, ऊपर से ढक दें, बस आपको नजर ना आए। उसके बाद आपने उस व्यक्ति को स्मरण करना है जिसके लिए आप इसे उपाय कर रहे हैं। दोबारा से बस एक बार सोच लिया उसे, जब उसकी तस्वीर आपको मन में दिखाई देने लग जाए, आपने उस नमक की पुड़िया को लेकर घर से बाहर निकलना है। घर में कोई गमला हो उसकी मिट्टी में दबा दें, या घर से बाहर अगर आपके यहाँ गमला नहीं है तो घर से बाहर जाएं, किसी दीवार के किनारे या पेड़ के पास छोड़ा है और बिना उस ओर देखे वापस घर। घर आने के बाद अपने हाथ मुंह पैर फिर एक बार अच्छे से धो लें। ये मित्रों आप उपाय कर लें, आपका संबंध, आपका रिश्ता जिस किसी इंसान से बिगड़ा है, जिसको सोचकर आपने किया है, जिसके लिए आपने किया है, वो अपने आप तड़प कर बेचैन होकर दौड़ा चला आएगा आपके पास। मित्रों ये है उपाय आप कर सकते हैं अपने संबंधों को सुधारने के लिए। अब दे आज्ञा, फिर मुलाकात होगी एक ऐसे ही बहुत ही खूबसूरत से उपाय के साथ अगली वीडियो में। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।